भारतिय अंत्रिक्ष एजिंसी इसरो का चंद्रयांटू लगातार चांद के बारे में नए-नए खुलासे कर रहा है। इसरो ने ऐसी ही दो तस्वीरे जारी की है। यह पहली बार है जो इसरो ने चांद की ऐसी रंगीन तस्वीरे आम लोगों के लिए जारी की है। पता कर सकते हैं कि गड़े कहा है, कहा पहाड है, कहा समतल जमीन है और कहा पत्थर पड़े है। इस उपकरण की खासियत यह है कि एक कम से कम चांद की सताह से दो मीटर उची किसी भी वस्तु की तस्वीर आराम से बना सकता है। इसके लिए सुपकरण से दो प्रकार की किरणे निकलती है। उन किरणों के सताह से टकरा दे और उनके वापस लोगने के आफ़रों को जटा कर यह साफ किया जाता है कि चांद के सताह पर क्या है। आगे चांद के सताह पर बने गड़ों से चांद की काले धुबों का क्या लेना देना है। असल में यही गड़े और उनकी पर छाईया ही चांद के चहरे पर काले धब्बे से दिखाई पड़ते हैं। कैसे बनते हैं चांद की सताह पर यह गड़े। चांद की सतह पर अकसर, दर्जनों या उससे ज्यादा के संख्या में उलका फिंड, शुद्र ग्रह और धूम के तु टकराते रहते हैं। इनके टकराने के वज़ा से ही हजारों सालों से चांद की सतह पर ऐसे गड़े बन रही है। पहली तस्वीर में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कौन सा गड़ा नया है और कौन सा पुराना है। नय गड़े का रंग जादातर चमकदार और पीले रंगा दिख रहा है। इसके चारों तरफ ताजी विट्टी और धूल दिखाई दे रही है। इन गड़ों के अंदर का रंग चांद की सतह से चमकदार और हलके रंगा होता है। चांद के सतह पर जन गड़ों का रंग गहरा है यानि काला नीला और गहरा हरा है वो पुरारा गड़ा है इन गड़ों के अंदर का रंग चांद की सतह से मिलता है आखिर कितने गड़े हैं चांद के सतह पर कितने गड़े हैं इसका सही आकड़ा किसी भी देश की अंतरिक्ष एजनसी या वैग्यारिकों के पास नहीं है लेकिन एक अनुमान के अनुसार चांग पर 5185 गट्टे हैं जो 19 किलो मिटर से जादा चोड़े हैं 10 लाग गट्टों के चोड़ाई करीब 1 विटर है जिक करीब 50 लाग गट्टे ऐसे है जिनके चोड़ाई करीब 10 मीटर या फिर उससे ज्यादा है अगर आपको इस स्टोरी पसंद आए तो इस लाई को शेयर करें साथ ही अपने व्यूज अमें कमेंट कर जिस जरूर बताएं डेली फ्रांडिंग न्यूज के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए